एक तरफ बर्बाद होती दवाएं और दूसरी तरफ दवाओं के लिए तरस्ते लोग अधूरी पड़ी इमारत में धूल भाकती दवाओं की ये तस्वीरे हैं बिहार में कटिहार के जिला अस्पताल की ये न केवल स्पताल के इंतजाम बलकि दवाओं के रख रखाओं की सच्चाई बया कर रही है बुखार मलेरिया समेट कई बीमारियों के इलाज में काम आने वाली के करोड़ों रुपई की दवाएं हैं इनमें कुछ दवाएं ऐसी भी हैं जिनके बिक्री और इस्तमाल पर सरकार ने रोक लगा रखी है जिन दवाओं को कम टेंपरिचर पर रखा जाना चाहिए वो भी ऐसे ही खुले में पड़ी है लेकिन जिम्मेदार स्टोर की कमी का हवाला दे रहे हैं और दवाओं को इस तरह से रखने पर क्वालिटी गिरने से इंकार कर रहे हैं इलाज के लिए ज्यादा तर लोग जिला अस्पताल और यहां से मिलने वाली दवाओं पर निरभर है ऐसे में दवाओं की कमजोर क्वालिटी उनकी सेहत सवारने के बज़ाए उसे बिगाड़ने का काम कर सकती है बिहार के कटिहार से असुद्र रह्मान के साथ ब्यूरो रिपोर्ट सुराज एक्सप्रेस